हेलो दोस्तों, welcome to Aiza creation. और आज हम बनाने जा रहे हैं वन से टू ईयर बेबी के लिए Afghani salwar. आजकल इस तरह की डिज़ाइन बहुत ज़्यादा ट्रेंड में है, तो चलिए शुरुआत करते हैं इसे बनाने के लिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि हमने यहाँ पर इस तरह का एक फैब्रिक लिया है। यहाँ पे मैं आपको इसका मेजरमेंट बता देती हूँ। यहाँ पर हमने इसकी जो लेंथ ली है वो हमने 14 इंच ली है, आप यहाँ पे देख सकते हो। और यहाँ पे इसकी जो हमने विड्थ ली है वो हमने 31 इंच ली है। यहाँ पे यहाँ पर ये हमने फैब्रिक के दो पीस लिए हैं। अब हम क्या करेंगे कि इसे थोड़ा सा साइड में सरकाते हुए दोनों पे एक साथ मार्किंग करेंगे। तो यहाँ पे हम पूरे में 1.5 इंच पे मार्किंग करेंगे। तो यहाँ पे हम पूरे में 1.5 इंच पे निशान लगा देंगे। ये निशान हमें इसलिए लगाने हैं कि बाद में हमें प्लेट्स बनानी है, तो हमारी प्लेट्स जो है वो बराबर से आनी चाहिए। उसके लिए हम यहाँ पे पूरे में दोनों पीस में 1.5 इंच पे निशान लगा देंगे। तो आप देख सकते हो कि हम पूरे में 1.5 इंच पे निशान लगा रहे हैं। इस तरह से निशान लगाने से आपकी जो प्लेट्स है वो बराबर से बनती है। तो आप इसी तरह से प्लेट्स बनानी हो तो पहले आप मार्किंग कर लें, उसके बाद प्लेट्स बनाना स्टार्ट करें। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि हमारे दोनों पीस पे हमने मार्किंग कर ली है। अब हम इसमें से एक पीस लेंगे और यहाँ पे प्लेट्स बनाएंगे। जिस तरह से हम बॉक्स प्लेट बनाते हैं, एक प्लेट सीधी और एक प्लेट उल्टी, उसी तरह से हमें यहाँ पर बॉक्स प्लेट बनानी है। तो हम पूरे में इस तरह से मार्किंग पे बराबर से प्लेट्स बनाएंगे। तो इस तरह से प्लेट्स बनाने से प्लेट्स बराबर आती है। तो ये हमें पूरे में करना है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि हमने दोनों पार्ट्स में प्लेट बना ली है और उस पर एक सिलाई भी लगा ली है। अब यहाँ पे हम ये जो शलवार है इसका पोंचा मेजर करेंगे। तो ये यहाँ पे 11 इंच है, हमारे दोनों साइड में 11 इंच है। तो 11 इंच के हिसाब से अब हम ये क्या करेंगे कि जो हमारे शलवार का बॉटम रहेगा हम वहाँ पर भी 11 इंच की इस तरह से दो स्ट्रिप लेंगे। तो ये स्ट्रिप इस पार्ट के लिए और ये दो स्ट्रिप जो है हमारी वो इस पार्ट के लिए है। यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये दो स्ट्रिप है। तो स्ट्रिप की जो हमारी मेजरमेंट है, इसकी जो लेंथ है यहाँ पे वो हमने 11 इंच ली है और इसकी जो विड्थ है वो हमने 5.5 इंच ली है। तो हम यहाँ पे इस तरह से इसे अटैच करेंगे। उसके पहले हम क्या करेंगे कि यहाँ पे गोटा पट्टी के लिए मार्किंग करेंगे। तो यहाँ पे हम इस तरह से पूरे में मार्किंग करेंगे और उसके बाद यहाँ पे गोटा पट्टी लगाकर सिलाई लगा लेंगे। तो इसी तरह से हमें दोनों पैर के लिए करने हैं। तो ये गोटा पट्टी लगाकर मैं आपको रेडी करके बताती हूँ।
यहाँ पर आप देख सकते हो कि हमने पूरे में गोटा पट्टी लगा ली है दोनों पौचों में। ये इसके दो पीस है। अब हम यहाँ पे सिलाई लगाएंगे तो एक पीस को सीधा रखकर दूसरे पीस को उसके ऊपर इस तरह से उल्टा रखेंगे और यहाँ पे एक सिलाई लगा लेंगे। सेम हमें इस वाले पार्ट में भी करना है, इसे सीधा रखकर इस तरह से दोनों पार्ट को आमने सामने सीधा रख के सिलाई लगा लेनी है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि हमने यहाँ पे इसे अटैच कर लिया है और यहाँ पे सिलाई भी लगा ली है। इसके बाद हम क्या करेंगे कि इस बॉटम को हम इस शलवार में अटैच करेंगे। तो यहाँ पे हमें इसे इस तरह से लेना है नीचे वाला पार्ट, और यहाँ पे पूरे में हमें बराबर से पकड़ते हुए सिलाई लगा देनी है। सेम हमें इस वाले साइड में भी करना है, इस तरह से पकड़ते हुए पूरे में सिलाई लगानी है। और उसके बाद हम क्या करेंगे, ये जो ऊपर वाला पार्ट है हाफ इंच की अंदर की तरफ मोड़ते हुए इस तरह से ऊपर में भी एक सिलाई लगा लेंगे। सेम इस वाले पार्ट में भी करेंगे कि हाफ इंच अंदर की तरफ मोड़ेंगे और पूरे में हम इस पर भी सिलाई लगा देंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि हमने यहाँ पे पूरे में सिलाई लगा ली है और इस तरह से लगाने से आपका जो शलवार का बॉटम है वो बहुत ज़्यादा फिनिशिंग में लगता है, तो आप इसी तरह से लगाएं। इसके बाद हम क्या करेंगे कि एक सुई और धागा लेंगे और इस तरह के हम यहाँ पे स्टोन लेंगे और यहाँ पे सुई धागे की मदद से हमें देख लीजिए मैं किस तरह से कर रही हूँ। जो हमारी बॉक्स प्लेट की ऊपर से जो पट्टी आई है उसे हमें यहाँ पे एक नॉट लगाना है। बहुत सिंपल होता है इस तरह से लगाना। और उसके बाद में हम यहाँ पे इस तरह से इसे अटैच कर देंगे। तो यहाँ पर आप इसे बराबर से सिलाई लगा दें। यहाँ पर इसे हमें बराबर से अटैच करना है। एक दो बार हमें यहाँ पे नॉट लगानी है। आजकल ये डिज़ाइन जो है बहुत ज़्यादा ट्रेंड में है, तो आप एक बार इस तरह से इस शलवार को ज़रूर ट्राई करें। तो आप देख सकते हो कि ये कितनी सुंदर लगा है। हमें सेम पूरे दोनों पार्ट्स में इसी तरह से अटैच करने हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि हमने ये जो स्टोन है वो पूरे में अटैच कर लिए हैं और जो बनने के बाद बहुत ही सुंदर लग रहे हैं।
अब इसके बाद हमें क्या करना है कि ये जो शलवार है हमारी, अब यहाँ पे क्रॉच के लिए निशान लगाना है। तो इन दोनों पार्ट को हम बराबर से कर लेंगे। यहाँ पर इस तरह से हमें बराबर से करना है। तो ये देख सकते हो आप कि ये क्लोज साइड है हमारी और ये ओपन साइड है। तो जो हमारी ओपन साइड है वहाँ पे हमें क्रॉच के लिए निशान लगाना है। तो हम क्रॉच के लिए सिक्स इंच पे निशान लगाएंगे। वैसे जो हमारी क्रॉच की लेंथ होंगी वो हमारी एट इंच होंगी, बाद में हम टू इंच का बेल्ट लगाएंगे ऊपर, और साथ ही साथ हमें टू इंच अंदर की तरफ लेना है और यहाँ पे हमें इस तरह से गोलाई दे देनी है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि मैं किस तरह से गोलाई दे रही हूँ। अब इसके बाद हम इसे कट कर लेंगे। तो हमने यहाँ पे इसे कट कर लिया है। अब ये हमारे दोनों पार्ट है। अभी हमें क्या करना है कि यहाँ पे इसका जो सेंटर है तो हमें बराबर सेंटर में प्लेट्स लेनी है। इस तरह से हम जब सेंटर की प्लेट्स है वो बराबर से इस तरह से करते हुए यहाँ पर सिलाई लगाएंगे। उसके लिए हम यहाँ पे बेल्ट अटैच करेंगे। तो बेल्ट का मेजरमेंट मैं आपको बता देती हूँ। तो यहाँ पे बेल्ट की जो विड्थ है हमारी वो हमारी सिक्सटीन इंच है और इसकी जो लेंथ है वो हमारी फोर पॉइंट फाइव इंच है। तो हमें क्या करना है कि ये बेल्ट को इस तरह से अटैच करना है। तो हम सबसे पहले बेल्ट के सेंटर में निशान लगा देंगे और यहाँ पे इस सेंटर से इस तरह से मिलाते हुए हम प्लेट्स बनाएंगे। जैसी हमने नीचे में बॉक्स प्लेट बनाई है, सेम हमें यहाँ पर भी सेंटर में बॉक्स प्लेट बनानी है और यहाँ पे बराबर से इसे अटैच कर देना है। सेम हम इस वाले पार्ट में भी करेंगे कि जो हमारा सेंटर रहेगा वहाँ से हम बॉक्स प्लेट बनाएंगे। हमें पूरे में बॉक्स प्लेट नहीं बनानी है, बस जो हमारे शलवार का सेंटर है हमें उतने में ही बॉक्स प्लेट बनानी है। उसके पहले हम क्या करेंगे कि यहाँ पे इसका जो आसन है वो हम अटैच कर लेंगे। तो इस तरह से पकड़ के हम यहाँ पे क्रॉच पे सिलाई लगा देंगे दोनों साइड में। तो मैं ये आपको रेडी करके बताती हूँ। और साथ ही साथ हम क्या करेंगे कि सेंटर में भी यहाँ पे एक कट लगा देंगे।
तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि हमने क्रॉच को भी सिल लिया है दोनों साइड के और यहाँ पे सेंटर में भी हमने प्लेट्स ले ली है। आप यहाँ पे देख सकते हो कि हमने पूरे में प्लेट्स नहीं ली है, सिर्फ सेंटर में ही प्लेट्स ली है। और उसके बाद हमें ये बेल्ट इसमें अटैच करना है। तो ये ओपन होने के बाद कुछ इस तरह से दिखाई देंगी हमारी शलवार और ये बराबर से सेंटर में हमारी प्लेट्स आ जाएंगी। उसके बाद हमें क्या करना है कि इसे बराबर से पकड़ते हुए यहाँ पर पूरे में एक सिलाई लगानी है और साथ ही साथ ये जो हमारी शलवार का सेंटर है उसे हमें यहाँ पे इस तरह से अटैच करना है। तो ये सेंटर से सेंटर मिलाते हुए हमें पूरे में सिलाई लगा देनी है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि हमने यहाँ पर सिलाई लगा ली है और साथ ही साथ बेल्ट भी हमने अटैच कर लिया है। अब हम बेल्ट को इस तरह से ओपन करेंगे और यहाँ पर अंदर की तरफ से इस तरह से हाफ इंच का अंदर से फोल्ड करते हुए पूरे में हम सिलाई लगा देंगे। तो मैं ये आपको रेडी करके बताती हूँ और थोड़ा हम इलास्टिक के लिए छोड़ देंगे। तो यहाँ पे हमने पूरे में सिलाई लगा ली है और इतना पोर्शन इलास्टिक इंसर्ट करने के लिए छोड़ दिया है। इसके बाद हम इस तरह का इलास्टिक लेंगे। इसकी जो लेंथ है हमारी यहाँ पे वो 16 इंच है। अब हम क्या करेंगे कि एक सेफ्टी पिन लेंगे और सेफ्टी पिन की मदद से इसमें इलास्टिक इंसर्ट करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि हमने ये इलास्टिक इंसर्ट कर लिया है। अब यहाँ पे हम एक पक्की सिलाई लगाएंगे और जो पोर्शन हमारा ओपन है उसे भी हम सिल लेंगे। तो ये रहा हमारी शलवार का फाइनल लुक। अगर आपको हमारा ये सिंपल सा मेथड पसंद आता है तो हमारे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। हम इसी तरह के वीडियोस हमारे इस चैनल पर डालते हैं जो आपको बेहद पसंद आएंगे। वीडियो पूरा देखने के लिए थैंक यू.